क्या आपके फ़ोन का Camera भी ओपन नहीं हो रहा है? जब भी आप अपने फ़ोन के Camera को ओपन करने जा रहे हैं, क्या आपको भी कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है? Security policy prevent use of camera करके एरर आ रहा है, तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फ़ोन के Camera को ओपन नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, मैक्सिमम ये प्रॉब्लम जो है samsung के फ़ोन में देखा गया है, जब भी उनके Camera को कोई ओपन करने जाता है तो उनको ये सब प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Infinix, Tecno, कोई सा फ़ोन क्यों ना हो, अगर आपको भी Camera ओपन करने में ये प्रॉब्लम आ रही है तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल दो सेटिंग बताऊंगा, जिन दो सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ 101% लाइव प्रूफ के साथ इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो दोस्तों टोटल दो सेटिंग बताऊंगा, जिन दो सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ कहता हूं ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको सेटिंग्स को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे बॉटम में आना है। बॉटम में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा अबाउट फोन का, तो आपको अबाउट फोन के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप अबाउट फोन के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ भी आपको स्क्रॉल करना होगा। तो जैसे ही आप अबाउट फोन में आने के बाद स्क्रॉल करेंगे तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आप बॉटम में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा बिल्ड नंबर का, तो आपको इस बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना है। कितनी बार? सात बार। देखना अब मैं करूंगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। तो दोस्तों जैसे ही आप भी सात बार टैप कर देंगे तो अब यहाँ पर आपको बोलेगा जो भी आपने सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा उस सिक्योरिटी पैटर्न को आपने लगा देना है। तो जैसे ही आप भी अपना सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देंगे, आप क्या बता रहा है you are now a developer, यानी कि हमारे मोबाइल फोन में डेवलपर ऑप्शन ऑन हो गया। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा 99% जो एंड्रॉइड मोबाइल यूजर्स हैं उनके मोबाइल में जो डेवलपर का ऑप्शन है वहां से एक्टिवेट नहीं होता है, वो हमारे मोबाइल फोन में फंक्शन होता है बट एक्टिवेट हमें खुद से करना पड़ता है। तो कैसे करना है एक्टिवेट, जैसा कि मैंने आपको बता दिया बहुत ईजी है। आपको नीचे अबाउट फोन में आना है, अबाउट फोन में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है, बॉटम में आपको बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना है। तो जैसे ही आप सात बार टैप करेंगे तो आपके मोबाइल फोन में बिल्ड नंबर का ऑप्शन एक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब हमें कहां मिलेगा एक्टिवेट करने के बाद, तो जैसे ही आप एक्टिवेट करेंगे तो एक्टिवेट करने के बाद आपको सेटिंग में आना है। तो सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे दिख रहा होगा ऑप्शन सिस्टम का, तो आपको सिस्टम के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सिस्टम के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे आना है, एडवांस के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप एडवांस के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे दिख रहा होगा डेवलपर ऑप्शन। तो जैसे ही आप डेवलपर ऑप्शन के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग खुल के आ जाएगी। तो दोस्तों मान के चले कि आपने डेवलपर ऑप्शन को एक्टिवेट कर दिया, लेकिन उसके बाद आपको सिस्टम में डेवलपर की सेटिंग ही नहीं मिल रही है। तो दोस्तों अब आपको कहाँ ढूंढना है, तो आपको सिंपली सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको सर्च वाले आइकन पर सर्च करना होगा D E V E L O P E R, आपको डेवलपर लिखना है। तो जैसे ही आप डेवलपर लिखेंगे तो डेवलपर, जैसे ही आप डेवलपर लिखेंगे तो आपके सामने आ जाएगा डेवलपर ऑप्शन। तो आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डेवलपर ऑप्शन की सारी की सारी सेटिंग खुल के आ जाएगी। तो जैसे ही आपके सामने भी डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग खुल के आएगी तो यहाँ पर आपको पहली सेटिंग करनी है, आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे आना है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सिस्टम यूआई डेमो मोड, उसके साथ नीचे क्विक सेटिंग डेवलपर टाइल। जैसे ही आप क्विक सेटिंग डेवलपर टाइल्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपने एक चीज देखी होगी यहाँ पर ये सारे ऑप्शन ऑफ है लेकिन एक ही ऑप्शन इनमें ऑन है, तो आपको इस ऑप्शन को भी ऑफ करना है। लेकिन ऑफ करने से पहले आपको एक सेटिंग और करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को ऊपर से नीचे की तरफ पुश करना है। तो जैसे ही ऊपर से नीचे की तरफ पुश करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग दिख रही होगी, यानी कि जो सेंसर का ऑप्शन है ये भी ऑन है। तो पहले आपको इसको ऑफ करना है, तो जैसे ही आप इसको ऑफ करेंगे फिर आना है आपको यहाँ पर, फिर आपको इस वाले ऑप्शन को ऑफ करना है। पहले आपको वो वाला ऑफ करना है, फिर आपको ये वाला ऑफ करना है। तो जैसे ही आप ये वाला भी ऑफ कर देंगे आपको एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे फिर आपको यहाँ से डेवलपर ऑप्शन को भी ऑफ कर देना है। तो जैसे ही आप डेवलपर ऑप्शन को ऑफ कर देंगे तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। तो दोस्तों अब आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर आना है मोबाइल की होम स्क्रीन पर, जो भी आना वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर का। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो आपको पहले सेंसर की वो सेटिंग करनी है, उसके बाद आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार स्टार्ट कर देना है। तो जैसे ही आप अपने फोन को रिस्टार्ट कर देंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन के Camera को ओपन करना है। तो जैसे ही आप अपने फोन के Camera को ओपन करेंगे तो दोस्तों ये देखिए आपके फोन का Camera ओपन होकर आ जाएगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं सेल्फी भी ओपन करूंगा, देखिए मेरी सेल्फी भी यहाँ पर ओपन होकर आ रही है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो Camera की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी, channel को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.